प्राइस है छः हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये पर पर्सन। इसमें जयपुर के साथ जोधपुर भी घूमेंगे और तो और प्राइवेट व्हीकल मिलेगी पूरे साइट सीन के लिए, जिसमें पिकअप एंड ड्रॉप भी होगा। होटल में आपको ब्रेकफास्ट एंड डिनर भी इंक्लूड करके मिलेगा। होटल के रूम में डबल शेयरिंग पे स्टे होगा। अब इस प्राइस का प्लान कैसा होगा वो जानते हैं। डे वन, इस दिन आप जयपुर में पहुंचोगे। आपको पिकअप मिलेगा जयपुर के रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट, जहाँ पे भी आप चाहोगे। इसके बाद आप जाओगे होटल में। होटल में check in and freshen up होने के बाद आप विजिट करोगे आमेर फोर्ट को। आमेर फोर्ट जयपुर का सबसे पुराना किला है। इसे राजा मानसिंह जी ने 1592 में बनाया था। किले पे जाने के लिए आपको किले के पार्किंग से वही के जीप से ट्रैवल करना होता है, जिसके लिए आपको हंड्रेड रुपीज़ का खर्चा आएगा। किले पे आपको टोटल दो से तीन घंटे लगने वाले हैं। इसके बाद आप विजिट करना जल महल को। यहाँ पे आप बाहर से ही फ़ोटोशूट कर सकते हो और हाँ, यहाँ पे आपको लोकल शॉपिंग के लिए भी मिलेगा। इसके बाद आप होटल में जाके डिनर एंजॉय करना और फिर रेस्ट करना। डे टू, आज आप ब्रेकफास्ट करके जयपुर के होटल से चेकआउट करेंगे और विजिट करेंगे सिटी पैलेस को, जहाँ पे अभी के जो जयपुर के किंग है वो रहते हैं। इसके बाद आप विजिट करना जंतर मंतर, जो कि सिटी पैलेस से हार्डली दो मिनट के डिस्टेंस पे है। ये दोनों प्लेस को विजिट करने के बाद आपको 10 मिनट का वॉक करना पड़ेगा हवा महल पहुंचने के लिए। हवा महल के बाहर के वॉल का आप पिक्स निकाल लेना, उसके बाद आप अंदर जाके एक्सप्लोर करना। अब आप लंच करके जोधपुर के लिए प्रोसीड करोगे। शाम को जोधपुर में पहुंचने के बाद आप होटल चेक इन करोगे, आपका खाना खाओगे और रेस्ट कर लेना। Day three Jodhpur sight seeing. आज ब्रेकफास्ट करके आप होटल से चेकआउट करना, फिर जोधपुर के प्लेसेस विजिट कर लेना। फर्स्ट विजिट करना उमेद भवन पैलेस। इस पैलेस को दो हज़ार उनतीस में 100 साल पूरे होने वाले हैं। इसे विजिट करने के लिए आपको लगेंगे 45 मिनट्स। अब विजिट करना मेहरानगढ़ फोर्ट। ये फोर्ट 1459 में बनाया था। इस फोर्ट को विजिट करने के लिए आपको मिनिमम दो घंटे लगेंगे। इसके बाद विजिट करेंगे जसवंत ताड़ा और फिर Mandore garden. After all this अगर आपके पास टाइम है तो आप वहाँ पे भी शॉपिंग कर सकते हो। फिर आपको जोधपुर रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट जहाँ पे भी आप चाहोगे आपको ड्रॉप दिया जाएगा। अब एग्जैक्ट इंक्लूजन क्या है वो जानते हैं। ये आपका प्लान होगा तीन दिन का, जिसमें अकोमोडेशन होगा दो नाइट का। वन नाइट होगा जयपुर में स्टे, वन नाइट होगा जोधपुर में स्टे। रूम में आपको बहुत सारे अमेनिटीज़ मिल जाएंगे। मील प्लान होगा breakfast and dinner in hotel. Sight seeing हम करेंगे Jaipur & Jodhpur के प्लेसेस का। प्राइवेट एसी व्हीकल आपको मिलेगी पूरे साइट सीन के लिए और इसमें ड्राइवर अलाउंस, टोल, पार्किंग सारी चीज़ें इंक्लूड होगी।
आप कितने लोग ट्रैवल करने वाले हो उस हिसाब से आपका Travel plan का कॉस्ट बनेगा। जो प्राइस दिया है वो चार लोगों के फैमिली वाला कॉस्ट है। तो दोस्तों कुछ पूछना है तो कमेंट करना, हम ज़रूर हेल्प करेंगे। और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक भी ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए Travel plan के साथ।